नमस्कार मित्रो आप सर्वेनु आपनी जेनल आर्ट ओफ एजुकेशन मा स्वागत छे आजे आपने जोईशू के आपने आपना विद्यार्थियोनु रिजल्ट ए ओनलाइन के वरीते मुखी शक्ये एटले के जे वरीते दोरन 10 अने बार बोडनु जे रिजल्ट ओनलाइन म लए शके छे तो सव प्रथम एना माटे आपने रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम ए पीएचपी एक प्रोजेक्ट छे के जे ओनलाइन डेटाबेज होई छे तमे जेरे डाउनलोड पेज उपर थी ए फाइल डाउनलोड करशो त्यारे आ काइक आवास्वरूप नी जोवा आटे तमारा कोंपीटर नी अंदर जीप होँ जरूरी छे जी अन जीप करी शके अथवा विन्डरार होई तो विन्डरार थी पन तमें करी शको छो तो ए जीप फाइल छे रेर फाइल ए मड़ी जसे आ सिवाई तमाम वस्तुने डेमो ए आईया तमने आपेल ओच छे पन आ आ वीडियो ना डिस्क्रिक्शन मा अटले के नीचे जे डिस्क्रिक्शन आय पूद छे मां आपी रहे ओच वोचओ डियरेक्ट तम्हे तमें ती डाउनलोड करी शको छो हवे आपणे झो ए के result management system छे तो आज ये Result Management System नूँ जे ZIP फाइल छे तमने आ वीडियो ना डिस्क्रिप्शन मा एक लिंक आपेली छे ये लिंक पर थी डाउनलोड करी शको छो आज जिप फाइल छे ये डाउनलोड करा बची ताना पर राइट क्लिक करवानू छे आने एनने तमारे एक्स्ट्रेक करवानी रेशे फाइल ने तमे एक्स्ट्रेक करशो अटले तमने स्टुड़न्ट रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम एनाम नूँ एक आउ फोल्डर जोवा मड़ छे एननी अंदर तमने बे टाइप ना फोल्डर जोवा मड़ छे एक छे SRMS आने बिजू छे SQL फाइल मित्रो आप बे जे फोल्डर जोवा मडे छे ए फोल्डर न माथी जे SRMS फोल्डर छे ए एनू आखी थीम छे अटले के ए जे वेबसाइट करियेट थाई छे वेबसाइट नी डिजाइनिंग नी आख्याखी थीम आपपामावी छे जेनी अंदर एनी स्टाइल छे फोन्ट इमेज अने जावा स्क्रिप्ट ना फोल्डर आपेला छे आमा हमना आपने कोईपन जातनो फेरफार करवाना न थी त्यार पच्छी एक बीजी फाइल से SQL फाइल जेनी अंदर आ रिजल्ट मेनेजमेंट जे आपड़ी वेबसाइट से एनो डेटाबेज आमा स्टोर थशे तो सव प्रतम आपड़े ओफलाइन डेटा एंट्री माटे एक सोफ्टवेर डाउनलोड करू पडशे जेम्प सर्वर तो मित्रो जेम्प सर्वर डाउनलोड करवा माटे जेम्प लखी एनने तमे जेवू सर्च मार शो अटले तमने गुगल नियंदर जेम्प सर्वर डाउनलोड करवानी लिंक मड़ी जाशे आ लिंक पण नीचे डिसक्रिप्षेन माँ छे तमे त्यां थी आ जैंप सर्वर चे ए डाउनलोड करी शको छो डाउनलोड केरापची एन ये इंस्टोल करवा माठेना स्टेप पण तमने समझाःविदो तमे जैंप सर्वर डाउनलोड करशो अटले तमारा डाउनलोड फोल्डर नियंदर ए जेंप छे ए आवी जशे अने तमारे एन आपड़ डबल क्लिक करी अने आज ये जेंप सर्वर देखाई चे नापड़ डबल क्लिक करी अने जरुरियात मुझे बना स्टेप छे ये करवाना चे अटले के इंस्टोलेशन ना जे स्टेप रेगिलर प्रोग्राम नियंदर आपड़े वापर ताविया चे ए रन, नेक्स्ट, नेक्स्ट अने फिनिश तो ए आपड़े जेंप सर्वर छे अतियार एमारा आमारा इंस्टोल करेलू छे टले हूँ अमा आप तो नाथी परन तमे येस येस आपशो अने ने कंट्रोल पेनल आपली चे एक कंट्रोल पेनल उपर क्लिक करश ओटले तमने आप्रकार नू केंग एक विंडोज अवाँड़े चे आव विंडोध नी अंदर मेन जे आपड़ी सर्विस चे जे एपड़ा चे अने माई स्क्योएल सर्वर ए बननने सर्विस आपड़े ये स्टार्ट अना स्टॉप करी शकीएची यह त्यारे ये सर्विस बनचे तमारे जारे येने सरु करवी होइतोने स्टार्ट आप पानूँछे आ माई SQL सर्वर छे ये तमारू स्टार्ट थिजेशे बिजु अवे आपने जे आपनु फोल्डर अतु जे नी अंदर srms नम नुए अपने बिजु सब फोल्डर मड़ेलू छे एनने राइट क्लिक करीशू औने एक कोपी बनावीशू अटले के राइट क्लिक अने कोपी आ कोपी करेलफ फायल ने आपने CDRI नी अंदर जे शू अटले आपने ZAMP नम नविए एक एप्लिकेशन नूँ फोल्डर मड़ेशे एफोल्डर नी अंदर जे शू अटले आपने एक H2Docs करीने एक फोल्डर मड़ेशे सब फोल्डर हेशे एना पर डबल क्लिक करीशू अटले अहिया तमारे ए फाइल छे आने पेस्ट आप पानीश्य तो अहिया आप जोई शकोजो कि ए फाइल छे एहिया पेस्ट थे गया पच्छी हवे आपड़े अहिया ब्राउजर नी अंदर लोकल होस्ट एउ लखवानू छे लोकल होस्ट अने त्यार पची srms अटले तमने लोकल होस्ट srms लखवा थी तमारू जे एड्मिन लोगिन पेनल छे एउपन थसे त्यार फर्स्ट टाइम लोड थवामा थोड़ी वार लाग छे पची लोड तरत थे जासे तम्हें जोई शकोचो के एड्मिन पेनल है यहां खुली गियू छे आबाजू तम्हें जोई शकोचो के सर्च यो रिजल्ट आएउँ छे अन्ने यहां एड्मिन लोगिन छे हवे आपड़े आपड़ो डेटाबेस अपलोड करवानों छे अटले के विज्जियार्थियोनों जे डेटाबेस छे एए अपलोड करीशू एन्ना माट यहां प्लस नू बटन आपेलू छे एन्ना पर क्लिक करीशू त्यार पची अहियां आपड़े लोकल होस्ट लखिशू औने php my admin लखिशू औने enter आपिशू local host php my admin लखे आपड़े एंटर आपिशु, जहनी अंदर आपड़े डेटाबेज क्रियाट करवानों से, मारी पासे ओल्डरीडी जे डेटाबेज बनेलों से, नुपला डिलीट करी दोशो, तले पद सी, आपड़े क्रियाट करी शक्किये ओके, आपड़े अपड़े, अहीं ड्रोप करी शकिये छिये ओके हवे आपडे नवो डेटाबेज क्रियेट करवानों छे यहां न्यू आइपू चेना पर तमें क्लिक करशो अटले तमने आर इतनों एक मेनू मड़शे जेनी अंदर आपडे डेटाबेज ने नम्मा SRMS लखवानों छे SRMS अने अहिया यूटी एफ एट जनरल लेवानों छे यूटी एफ एट जनरल सी आई आये खास याद राखशो कि यूटी एट जनरल सी आई आपडे लिजलू होगू जोई है त्यार पची क्रियेट डेटाबेज आपशू अहिया ओल्डेडी एक SRMS बनेलों छे यूटी आपडेला ड्रोप करवा पडशे ओके हग आपड़ो डेटाबेज बनी शक्याँ छे तो मित्रों जोई शक्वाच होग आपड़े SRMS डेटाबेज क्रियेट कर नाइक होचे हग आपड़े आमा आपड़ो जे SRMS नो जे डेटाबेज हतो SQL सर्वर नो एए यह इंपोर्ट कराविये ची एटले इंपोर्ट ना बटन पर क्लिक करीशू एए यह ब्राउज फ्रों कम्पीटर आपड़ो छे एना पर आपड़े क्लिक करीशू एटले आपनने डेस्टोप मा आपड़ो जे फोल्डर तू रिजल्ट माटेनू एए फोल्डर आपड़े ओपन करीशू रिजल्ट मैनेज्मेंट सिस्टम एनी अंदर आपड़ो SRMS नी बाजू मा SQL फाईल वालू जे फोल्डर छे ए फोल्डर नी अंदर एक SRMS SQL फाईल छे एस सिलक करीशू त्यार बाद अहीं एक बटन आपेलू छे गो गो नामनू बटन आपता पेला यहां जोई लेवानू छे के केरेक्टर सेट छे युटी एफ एट हो ज़रूरी छे आमा थी बिजो अन्य कोई लेवानो नथी युटी एफ एट हो जोई है अने हवे आपड़े गो आपीशुग प्रतियारे जे आपड़े प्रोसेस करी रिया चीए मित्रोई आपड़े ओफ लाइन अटले क्या आपड़ा कोंपीटर नी अंदर अज वेबसाइट क्रियाट करिये चीए अने एमा डेटाबेस फिलिंग अने फोर्मेटिंग काम पते पच्छे आपड़े बिजा पार्ट आपड़े नी अंदर ओनलाइन करवानू छे तवा प्रथम पार्ट आपड़े पेला सिखी लाइए पच्छे आपड़े बिजा पार्ट मां जीए मित्रों हुवे है यहां तम्हें जोई शको चो के आपड़ो डेटाबेस छे सक्सेस्पूली अपलोड थे गेओ छे तम्हे डेश्बोड ना अन्या एडमीन लोगिन पेनल छे एमा एडमीन अन्या पास्वर्ण नी अंदर test-1 test- est-123 ADMIN अना इन्या test- t- capital test- 123 123 साइन ही नापीशू एटले तमें सिधा डेस्ट बोड पर आवी जशो अन्ने तमें जोश्यको जो के डेस्ट बोड नी अंदर विद्यर थियो जे रेजिस्टर थिया छे एनो रिजल्ट आहिया जोवा मड़े छे आपड़े आमा आपड़ो डेटाबेज अपलोड के विरित्या करी शुए आपड़े सिखिये सव परथम आपड़े पहला तो Class Create करवा पड़े एना माटे Class मा जीए एमा बे टाइप न ओफशन तमने जोवा अमड़े Create Class अने Manage Class तो जहारे आपड़े अपड़े शाडाना Class Create करवा जीए त्यारे आपड़े क्रियेट क्लास मां जेशू, अहिया तमारे क्लास नाम, क्लास नेम ने अंदर वर्ग नू नाम आप पानू छे, फोर एक्जेंपल मारे चोथानू राख हुए, तो फोर्थ लखू छुए या, अन्ने नुमेरिक नेम मां चार आउशे, सेक्षन धारोके आपड़े चार अ छे फोर्थ ए, मित्रो आवे रीट्य आपड़ो धोरण क्रियेट थाई तमाम धोरण या इन्या थी, मैनेज क्लास मां जोई सकोचो, जे क्रियेट थहला छे, फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ या तमे जोई सकोचो, अन्ने फोर्थ ए में ये अंक्रियेट किरूँ छे, तो आ बदा धोरण यहां create थाई चे यहां तम्हें ओल्रेड़ी आपेला database मा थी पन तमारी रीते धोरण update करी शको छो त्यार पची आपड़े subject create करवाना ची यहां पहला तो आपड़े manage subject मां ची एटला आपने जे create थाईला subject चे यहां तमने जोवा मडशें यहां तमें जो शको चो के math, English, science ने आपड़ा subject यहां create थाईला चे हवे add subject combination आपेलू छे यहां धोरण वाई subject तमें add पन करी शको छो अटले के मानो के आपने धोरण 4 अ चे एमां कईयो subject add करवा मां गिये ची यहां तले के गणी आपड़े add करिये रहे हवे आपड़े गुजराती चे subject add करवो पड़ चे ना मटवाट आपड़े subject मां create subject करिये ची यहां सब्जेक्त नहीं गुजराती नाकिये ची यहां आपड़ो subject कोड मां GUJ । गुज चे यह अपड़ो subject कोड रे श। तो आपड़ो आ सब्जेक्ट छे यह चोथा दुर्ण नियंदर आपड़े एड करवानों चे अटले मेने एड सब्जेक्ट कॉंबिनेशन मा जेशू एनियंदर सेक्षन फोर्थ ए चार अनियंदर गुजराती आपड़े असाइन करिये चे तले आपड़े दुर्ण नियंदर हवे आपड़े बे विश्यन आए खाचे गुजराती आने मेच्ट आपड़े डेमो चे अटला माटे वे वदू सब्जेक्ट हूँ या एड न थी करतो आपड़े जी एची आवे स्टुडेंट मा एड स्टुडेंट नियंदर अने मेन इलो ए बाई डिफोल्ट नाखेल आवे छे न आपड़े ए स्टुडेंट न एडिट करीने आपड़ा स्टुडेंट नो डेटा यमा फीड खरावी शक्ये जेटले के आपड़ा स्टुडेंट न नाम तारोके आरिते होए अन्ने एनु रोल नुमर आपड़े एक आपिये आप इमेल आईडी कोई पन राखी शको छो इन्फो 1,2,3,4,M कोई पन इमेल आईडी राखी शको छो त्यार पची आपड़े ए विद्यार थियो ने क्लास असाइन करवा नो छे ए क्लास असाइन आपड़े पची करी शू हाल तियारे आरिते तम्ये बदु डेटा बेज इते एडा करी शको छो मेनेजे ख्लास नी अंदर आपड़े आ यहां furs और सेकन्न ना क्लास नी अंदर मेन्ये चमा छे शूहाल तम्हें ख्लास नी फ्री एक वखत एडिट करी शागो जहाटले के जह ओल्रेडी जह क्लास बनी गया छे एमा जो कोई भूल रहे गई होए तो तामें फरिवक्त तेने अपडेट करी शको छो हाव आपड़े जोईए एड स्टुडेंट ना ओप्चन छे एमा आपड़े स्टुडेंट ने एड करवाना छी है एक स्टुडेंट हुँआ है एड करी रहे ओछुँ एणो रोल नमबर आपड़े एक आपड़े एची है इमेल एड्रेस मेजम की दुएम abc.xyz.com तम्हें कोई पन इमेल एड्रेस राखी शोको छो एनो क्लास धारों के आपड़े 4th A मा काम करी एची एटले 4th A राखी एची जन्मतारिक आपड़े जे जन्मतारिक आपड़े जन्मतारिक हाव त्योई है यहां फिड करावी शो अपड़े एक स्टुड़ेंट आहिए एड थाए चे रोल नमबर एक त्यार पच्छे आपड़े रोल नमबर बे माटे बिजो स्टुड़ेंट एड करी शेकिया एना माटे नू रोल नमबर एडी बे राखिया इमेल एड्रस में की दुएम एबीसी एड़ेट कोई पन तमें राखी शकोँछो त्यार बाद हवे आपड़े एने क्लास सिलक करी शुक फोर्थ ए जन्मतारिक हेनी तमारे जे राखिवे एते राखी शकोँछो यहां प्रोब्लेम नथी एने जन्मतारिक चे एड करो तो रिजल्ट माए शो थासे हवे आपड़े जोईये रिजल्ट ओप्शन एनी अंदर एड रिजल्ट और अने मेनेज रिजल्ट आपेलू छे एड रिजल्ट नी अंदर आपड़े विज्यार्थी ओन्नू रिजल्ट चे एड करी शकिये चिये दोरण वाईज तो आपड़े पेला जे दोरण सिल्ट करीशू ए दोरण नी अंदर जेटला विज्यार्थी होसे एनू आपड़े नाम तमने जोवा मण से फोर एक्जामपल आपड़े राज चे रोल नंबर बे एनू रिजल्ट सिल्ट करी गुज्र बड़ू पर जोवा मडशे के टोटल साथ विज्यार्थी हो रेजिस्टर छे एनी अंदर आठ विशयो छे टोटल आखी स्कुल ना ए विशयो नी अंदर टोटल क्लास चे पड़ आठ चे अने पाच विज्यार्थी होनू रिजल्ट आपणे डिकलेर थाए चुक्यू छे लोगाउ टाइपा पच्छी यवे आपड़े विज्यार्थी होने रिजल्ट माटेक आईया क्लिक करी शुँ अटले आपड़े आपड़े विज्यार्थीनू रिजल्ट चेक करी शकी चुँ फोर एक्जांपल आपड़े बे नंबर नू रिजल्ट क्रियाट केरलू छे સેલેક કલાસ માં ફોર્થ સેકશન એ સર્જ એટલે વિદ્યાર્થીનું જે રીજલ્ટરસે ઓટોમેટિક એયા આ વિજ મુકી શકીએ છીએ હવે થોડી વાદ કરીએ કે આમાં આપડે આપડું સ્કૂલ નુનું નામ કેવરીતે એડ કરીશુું આપણે રીજલ્ટ એવું લખેલું એક PHP ફાઇલ જોવા મળે છે અના પર રાઇટ ક્લીક કરવાની છે તમે નોટપેડ માં આથવા નોટપેડ પલસ પલસ માને ઉપણ કરી શકો છો અત્યા રેઓ નોટપેડ પલસ વાપરી રીઓ છો તમે નોટપેડ માં પણાને એડિટ કરી શકો છો કોઈ પણ જાતનો આપણે ફેર્ફાર નઇએ કરીએ જોઈયા તમે કોમા છે અથવા સેમી કોલં છે દૂર કરશો ઉપર તું સે ત્યાં એ અસર કરશે બ્રાબર છે તો એ વીરીતે તમારે ખાસ એ ધ્યાન રાખાનું છે કે આમાં જાતનો ડેટા બેજ અથવા કોઈ વસ્તુ છે એ દૂર ના થી જે ફૂર એકજાંપલ હીયાં રોલ નંબર આઈડી છે જાતનું અલ્પવીરામ આપણે દૂર નથી કરવાનું અથવા એડ નથી કરવાનું માત્રા આપણે આપણે સ્ટેન્ટ જો તમે એજોઈ શકો છો આ એજ થ્રી એટલેત ત્રીજા નંબરનું હેડીંં છે એટલેત ઘણાવધા પ્રકાડ છે એજ એડીંગ મૂકો એતો તમાર આગળ પી લગાવુ પડછે એંગ્લીસ માજ લખાનો છે ને પેરેગ્રાફ નો પી આઈયાં પેરેગ્રાફ ઓર કરતાવે ત્યારે પાછો ને પી ઓર કરવો ભૂલતા ને તો આ બીજી લાઇન છે જે આપળી એડરસ લ ફાલ નો થી જોઈ થી તો અયાં તમે ટેક્સ ફાલ છે એએ રાખી છોકો છો આપડે ચેક કરીએ કે આમાં કોઈ ભૂલ ચેએ કે નઈ તો અવે એએ સેનટર માને થીઆ ઉતું તો એને સેનટર માં લેવા માટે એક પીછે એની અંદર આયાં પેરગ્રાફનું અલાયન સેન્ટર કરવાનું છે એલાય્જીએન લાયમેંટ એને આપીસો આપડે સેનટે સેન્ટર આપડો જે પેરગ્રાપં છે એસેન્ટર લાયન થેજેશે હવેયાપણે હેયાં જેયે લખીશું એસેન્ટર લાયમાં અને સેવાપીયા છેએ વેફરી એકો ખતમે ચેક કર્શો તો આપરોડીયા રોડ છે એગ્જેટ વાગેરવાં તાલુકા કરવા આપડ છેડલા કા હેયા નામ લખું છો વિદ્યાર્તીનુનુનુનુનામ તો એઆપડે ગુજરાતીમાં મીત્રો આજે ટેબલ કરીએટ થાય છે એ સીએસેસ ફોરમેટીંં છે ટેબલનું જે ફોરમેટીંં એમુજે બ્થતુ અત્યારે હું એમાં જા કોઈપણ જાત્નો ફેરપાર કરવા માક તોય થી પણ તમે એ છે કરી શકો છો એતમે કોઈ પણ CSS ફાઈલ છે એના ઉપર રાઇટ ક્લીક કર્સો અને એડિટ કર્સો છો એની સ્ટાઇલ ફોરમેટિંગ આમાં પેલી છે તમે જો ઓતો હેયા તમને તમે તમાં પ્રકારની સ્ટાઈલ નું ફરમેટિંગ તમને જોવા મળે છે તમે તમને જોવા મળે છે એમા ટેબલ ની સ્ટાઈલ તમારે સંજ કરવાની છે તમે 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 કરીને બતાવે તમે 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 यह नो तमाम प्रकार्ण नो styling ना जे coding छे मित्रो यह यहां मड़ी जैसे तमें यहां थी जो इसको छो के table नो style छे विद्यार्थी ना result माटे जो तमारा type नो table यूज़ करूए या थ्वा को यह type ना table यूज़ करवावे तो तमें सारी दकर इसको छो यहां यहां तमें जो इसको छो style seat आपेली छे आमा जे table ने अंदर जे font family borders ने जे वस्तो आपेली छे यह तमें यहां थी आज type नो table छे तमारा बनावी शको छो टी एच जे आपेलू छे एमा थी तमाया सिलेक्षन करी अने टी एच टी आर ने जे आपड़ू छे आप फोर्मेट आमा करी शको छो यहां आपड़े टी एच टी आर छे table माटे फाइंड करवानू रेशा अमां css माना थी तो आपड़े बीजी css वाइल छे यह चेक करिया आपड़ू ટेबल મળી ગીં છે હેમાં તીએજ ની જે સ્ટાઇલ છે એતમાં હેયાં ચેંજ કરીશ્ગવા હેડ્લ ની સ્ટાઇલ ની જે હેડેં માટે યૂ સ્ટાથ હેજે આછે છેજ થેજ હેજેજ તેજ ટેદે ની સ્ટાઈલ છેજ હે છેજ્યાં જે ती एज नी जे स्टाइल यहां आपेली छे एज तम्हें तियां एपलाई करी शको छो यहां कलर्स निये घणी बदीवस्तु हो छे ए सारी यह वी आप आमा आवेली छे फोर एग्जम्पल आपड़े टी एज मांटे आ सिलक करिये छे वाइट वालू छे यह यहने कोपी मारिये यहां आपड़ू जे टी एज नी स्टाइल छे यहने सिलक करिये अन्ने प्यस्ट मारिये अथवा मात्र कलर पण आपड़े फेर वी शकेत आपड़ू रिजल्ट छे एमा ट्राइ करी जुए के एमा फेर पर आवे छे के नहीं तो मित्रो तमें जोई शको छो कि ग्रीन कलर छे यह जे नू मेन हेडिंग छे आव ताथा यहमा आविग्यो छे एवी रिते स्टाइल सिट नी अंदर गणा बिजा ओप्संस आपएला छे एलाई ने आपड़े एमा फेर फर करी शकी यह छिए दाकला दरीके टीडी छे यहमा पड़े कलर कोले वहीत तो कलर पिकर आयों सर्च मार वानुँछैंञे कलरं पिकर सर्च मार सोटलैंत आमने यहार अं तमें जे कलर सीलेक करशो यह कलर तमने हेक्स यहां मड़े चेटले के मानो के मारे टेबल नी बोडर नी अंदर आओ आचो कलर राख हो चे तो वहाने सीलेक करू कोपी मारू अन्येना अहिया, कलर जे आपवा मान थी अ ओटीडी मां तो यहां कलर अहिया थी एड करावी शकूछुँँँँ फोर एक्जाम्पल आपडे बेग्राउंड कलर छे एह ऑईड करावी है चिये अन्ये बेग्राउंड कलर नी चे टेग छे एटेग आहिया पेस्ट मारी दो चुँँँ तुमारे फोर्मिला आसानी थी, एनू प्रोग्रामिंग आसानी थी तमी याद राखी सको, हवे वाने रिफ्रेस कराईश, तो तमी जोए सको छो, के रिफ्रेस करवा थी ए पटिकुलर जेवस्तू छे, हमा चेंजीस आवी जाये छे, तो मित्रो आ रिते तमी अमा डिजेनिं और CSS माथी चेंज करी शको छो, आवा तती ओफ्लाइन रिजल्ट नी, तेने ओनलाइन के रिते मुकू, ए हवे आपने पार्ट टू मा जोएशू,